आज हम बना रहे हैं Independence Day special tricolour sandwich. मुझे आज भी याद है बचपन में स्कूल के दिनों में Independence Day एक्टिविटी में मैंने बनाई थी ये Tricolour Sandwich. क्लास टीचर और मेरे दोस्तों को ये सैंडविच काफ़ी पसंद आई थी। बचपन में स्कूल के टिफिन की यादें आई एम श्योर सभी के दिल के बहुत करीब होंगी। आइए उन यादों को एक बार फिर जीते हैं और बनाते हैं ये Tricolour Sandwich. ये Tricolour Sandwich बनाने के लिए हमें तीन कंपोनेंट की ज़रूरत होगी, सैफरन, वाइट और ग्रीन। ग्रीन कलर के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रहा हूँ एक शिमला मिर्च। तो यहाँ एक शिमला मिर्च को मैंने यहाँ बारीक काट लिया है। इसी के साथ हम लेंगे खीरा। तो यहाँ आधा खीरा को हम बारीक काट लेंगे। आप खीरे का छिलका यहाँ हटा सकते हैं, बट मैंने नहीं हटाया है। तो ये देखिए हमारे ग्रीन कंपोनेंट की जो वेजीज हैं वो कट के तैयार हैं। ऑरेंज कंपोनेंट के लिए मैं यहाँ ले रहा हूँ एक गाजर और इसे हम कद्दूकस कर लेंगे। तो यहाँ मैंने आधा गाजर लिया है, ये भी कद्दूकस हो गया है। वाइट कंपोनेंट के लिए हम लेंगे पनीर और इसे भी हम कद्दूकस कर लेंगे। पनीर भी कद्दूकस हो गया है और हमारी सैंडविच के तीनों कंपोनेंट्स की जो वेजीज हैं वो तैयार हैं। कद्दूकस किए हुए गाजर में हम ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच मेयोनेज़ का, थोड़ा नमक और काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। सैंडविच के लिए जो हमारा ऑरेंज कंपोनेंट है वो तैयार है। वाइट कंपोनेंट के लिए पनीर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच मेयोनेज़ का, थोड़ा काली मिर्च का पाउडर और नमक ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। ग्रीन कंपोनेंट के लिए खीरा और शिमला मिर्च में ऐड करेंगे दो टेबलस्पून ग्रीन चटनी। ग्रीन चटनी की रेसिपी मैंने कैप्शन में मेंशन कर दी है। इसी के साथ डालेंगे थोड़ा नमक और काली मिर्च का पाउडर और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। खीरा और शिमला मिर्च के साथ आप यहाँ थोड़ी सी पत्ता गोभी भी यूज़ कर सकते हैं, वो ग्रीन कलर के लिए। तो ये देखिए हमारा ग्रीन कंपोनेंट भी बनके रेडी है। हमारे तीनों कंपोनेंट जो कि हैं सैफरन, वाइट और ग्रीन तैयार हैं। आइए सैंडविच बनाते हैं। सैंडविच के लिए मैं यहाँ ले रहा हूँ चार स्लाइसेस ब्रेड की। ब्रेड की स्लाइसेस की साइड्स पहले से ही कटी हुई हैं। अब सारी स्लाइसेस में हम लगाएंगे मक्खन। अब पहली ब्रेड स्लाइस में हम लगाएंगे ऑरेंज कंपोनेंट जो कि हमने बनाया है गाजर और मेयोनीज से। इसे अच्छे से स्प्रेड करेंगे। दूसरी ब्रेड स्लाइस पे जहां मक्खन लगाया है उसे अपसाइड डाउन करके ब्रेड को कवर करेंगे और इसके ऊपर भी थोड़ा बटर लगाएंगे।
अच्छे से मक्खन लगाने के बाद यहाँ मेरे पास है चीज़ स्लाइस। आप इसकी जगह वो क्यूब वाली चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट ध्यान दीजिएगा आप यहाँ मोज़रेला चीज़ यूज़ ना करें, सिर्फ चीज़ स्लाइस या फिर क्यूब वाली प्रोसेस चीज़ यूज़ करें। इसे हम ब्रेड के ऊपर लगा देंगे और इसके बाद लगा देंगे पनीर का मिक्सचर जो हमने बना के रखा था। इसे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। अब तीसरी ब्रेड स्लाइस से इसको कवर कर देंगे, जिसके ऊपर मक्खन लगा है वो अपसाइड डाउन रहेगी, और इसके ऊपर भी थोड़ा बटर स्प्रेड कर देंगे। अब फाइनली हम इस पे लगाएंगे वो ग्रीन वाला कंपोनेंट जो हमने शिमला मिर्च, खीरा और ग्रीन चटनी का बना के रखा था। इसे भी अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। लास्ट वाली ब्रेड की स्लाइस को इसके ऊपर हम रख देंगे। अब इसके ऊपर हमें बटर लगाने की ज़रूरत नहीं है। सैंडविच को हम बहुत ही आराम से अब डायगनली कट करेंगे। आपकी Tricolour Sandwich बन के तैयार है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अपने बच्चों के टिफ़िन में इसे ज़रूर दें। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ।